करेंगे इसलिए ये इंडियन फैक्टरीज एक 1948 जो टॉपिक हमारा चल रहा है उसमें हम इंपॉर्टन डेफिनेशन कर गये हैं जिसमें की फर्स्ट हम दे करेंगी कास्ट कुपियों में और आज हम उसमें सेकेंड कम जो लेगल कम है वो करेंगे फैक्टरीज अनधीन फैक्टरीज तक प्रेख प्रोटन देफिनेशन घ कुपियों हमारा चतु कि इसलिए एक्टरीज आप्र Lake कर करेंगे जिल्या। इसलिए फैक्ट नेटीर में एक्टरीज की अनधीन टेफिनेशन वीट कई है according to the section 2 of the factories and provide the definition of factories factories includes any premises premises including the presence thereof यानी factories में factory premises और उसके आस पास जो भी जो है उसे रिले बिट जो है उनिफोल वो जो है इसमे आती है तो इसमे जो है first point है वेर 10 और more workers are working और यार वर्की और वर्की मोर on any day of the preceding 12 months and in any part of which a manufacturing process is being carried on with the aid of power or is ordinary soul carried on यानी किसी दस या उससे जाला बढ़कर जो है अगर किसी वर्किंग बेज में किसी भी preceding 12 month में जो है फैक्टरी में या उस इंडस्ट्री में या उस जन्हा काम किया है किसी manufacturing process में with the aid of power यानी किसी पावर से चलने वाले मुश्री आपने यूनिट के थूँ तो वो जो यूनिट होगी या वो जो जो है manufacturing unit होगी वो जो है फैक्टरी में जो है पिछले बारा महिली में किसी भी एक working base पर उस unit में जो है काम करते हैं without the aid of power यान बिना किसी पावर की help में तो वहाँ पर जो है उस unit को factory में count किया जाए इसके बाद third इसमें जो term आती है वो है work up लेकि फैक्टरी में जो machine करने का काम करते हैं जो production करने का काम करते हैं यो वोते हैं work up जो कि production का या अपकिने का सबसे important part होता है तो workers में भी उनकी proper definition जो है इस act में provide की वही है according to section 2 clause i of a worker means a person employed directly or by or through any agency including a contractor with or without the knowledge of the principal employer whether or for renovation or not in any manufacturing process or in cleaning any part of the machinery or premises used for the manufacturing process or the subject of the manufacturing process but does not include any member of the armed forces of the union इसके अपकर की proper definition जो है उनकों दी गई है क्योंकि लीगल टम्स होती है कक्तूर लेकर कि इनमें कोई भी लूट बोल नकालकर कोई factory owner इनका फाइदा ना उठाले इसके इसमें सारी चीज़ें गूड की जाती है इसलिए कई बार लगता है कि डैफिनेशन गड़ी होगी है काफी सारी चीज़ें जो है जादी गई है लेकिन ऐसा नहीं होता है लीगल डैफिनेशन इसलिए जो है रखी जाती है ताकि कोई भी जो है उनके लूट बोल्स को निकालकर उनसे खाइदा ना उठास है तो वरकर्स में यहां एक प्रॉपर्ली जो डैफिनेशन दी गई है उसमें वो सारी जो फ्रॉसीस हैं या सारे जो काम घॉंपर्स से कहा जाते हैं को इंगूड किये गई है ताकि जो है ऊच्छ उन सब काम को करने बाहरे वो सब गद kit आ कि टारेक्ट्री और थ्रू और गॉइन एम्कौईयर ने इसको अपने आंपर जो है अपॉंट किया है इसे कि इस्द नंट क्या है दोनुरी है इसके साथ कोई भी पार्ट जो है जो है जो मशीन्टी का मशीन्री प्रॉसिस का कि आपने काम करता हो और किसी भी तरह कि आपने काम काम दिया हुआ है सब आपके वर्कर बाने जाएंगे साथ इसमें एक चीज़ है कि इसमें इसमें पर्कर नहीं माना रहा है इसके बाद लेक्स टर माती है इसमें पर्कर नहीं माना रहा है manufacturing process according to section 2 plus key manufacturing process means any process 4 देखिए यहां को manufacturing process को define किया रहा है कि manufacturing process जो है वो क्या मानी जाएगी कौन सी ऐसी unit होगी जिसे manufacturing process या factory मानेगी making, undering, repairing, ornamenting, finishing, packing, oiling, brushing, cleaning, baking up, demolition and other critique or adopting any article or substance with a view of its use, sale, transport, delivery or disposal यह इतने भी मैंने आपको मत बताएगे इन सबसे relative कोल भी जो है काम हो रहा हो use, sales, delivery, disposal, delivery कहीं भी किसी भी कुदूर में तो वो एक manufacturing process जो है वो मानी जाएगी second है pumping oil, water, sewage or any other substance कोई भी जो है बत्तर इस तरह काम तकता हो या मातर इस तरह के काम किये जाते हैं तो वो सब जो है manufacturing unit जो है वो माने जाते हैं third है generating, transforming and transmitting power तो इस पावर जो है इसको generate करने वाली तो इसको transforming करने वाली या transmitting करने वाली तो नहीं नहीं कोई वो भी एक manufacturing unit की consider की जाएगी fourth है composing type of printing, printing by the letterpress, lithography or any other system of process or book binding printing machine, printing का machine पर काम करने वाली जो इसे वे जो work है वो सभी जो है, जो book binding है और जितनी भी पर printing से related सारी process है वो सभी units में काम करने वाली जो units है, वो सभी manufacturing unit जो है वाली जाती है constructing, reconstructing, repairing, refitting, finishing and breaking of shapes of vessels कोई भी शीविया पैदे उसे related construction करना, reconstruction करना, repairing, refitting करना, finishing करना या breaking up करना या तोड़ना, बनाना, construction करना, repair करना जो भी acceptra जो भी इसमें working जो है उसे related की जा रही है, वो सब जो है, एक manufacturing unit जो मैं को consider जीजब और लास्ट है इसमें, preserving or storing any article in code storage कोई भी जो है, code storage जो होता है, जमापर जो है, जो है, जो रखा जाता है, खराब उने से बचाने के लिए लंगे time तर प्रिजर्व करके रखा जाता है, इस तरह कि जो units होती है, तो code storage कहना आते हैं प्रिजर्व करना, store करके रखना, कहीं भी कोई भी बड़ अर्टिकल को, तो वो जो code storage होगा, जो भी एक manufacturing unit भी मानी जाएगी, इसको भी manufacturing unit की तरह ही consider किया जाएगा, Factories Act of 1948, तो इस तरह से जो ये six point आपको दिये गए हैं, ये six point में जिसने भी working आप बताई गई हैं, इन से related और कोई भी काम होता है, कोई भी काम किया जाएगा है, किसी भी unit में, तो एक मानी पच्छी unit की तरह के consider किया जाएगा जाएगा